Hello friends, Ram Ram. MollyMikku creation में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम दिवाली के लिए डेकोरेशन करने वाले हैं। तो मैंने ये मटकी ली है। ये पूरी यदि एक ही कलर की हो तो ज़्यादा अच्छे से होता है और इसके ऊपर पहले व्हाइट पेंट करेंगे। मेरे पास नहीं था तो मैंने रेड ही कर दिया डायरेक्ट। तो इसको मैंने सूखने दिया। और देखिए यहाँ मैं ले चलती हूँ आपको मोली मिक्कू के पास। तो ये बैठा है मिक्कू और मोली उधर सो रही है अंदर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने कुछ बिंदियाँ लगा दी थी और उसके बाद इस पर कलर कर दिया था। ये देखिए इस तरह से थोड़ा शेप में हमको बेस मिल जाएगा फूल बनाने के लिए। और जब ये बिंदियाँ हटाई तो इस तरह से हुआ ये। अपन इसके ऊपर कुछ भी लगा सकते हैं। तो ये पुराना चूड़ा था फ्रेंड्स, पुराने चूड़े बहुत काम आते हैं। इसके ऊपर जो ये नग होते हैं जब हम लेते हैं तो कितने महंगे आते हैं ये चूड़े। तो बस मैंने इन्हें वेस्ट नहीं जाने दिया और इनके नग निकाल लिए। तो इस तरह चक्कू से निकाल लीजिए बिना नाखून और हाथ को नुकसान पहुंचाए। और इसका जो कड़ा बचा है ये भी हम यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड देखिए दिखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। ये सारे हम एक जगह इकट्ठा कर लेंगे ताकि जब लगाएं तो फटाफट लगा सकें। और इस कड़े को भी हम देखो कैसे यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर वही निशान जो कि बिंदी हटाई थी तब थे, वहाँ पर फेविकोल लगा के और इस तरह से ये मैंने यहाँ पर ये लगा दिए हैं। आप इसकी जगह कुछ भी लगा सकते हैं। आप इसकी जगह कार्डबोर्ड का कुछ काट के शीट कलर वाली कुछ भी आप अपनी क्रिएटिविटी कर सकते हैं। बस सफाई आनी चाहिए, ढंग से लगना चाहिए और फेविकोल नहीं दिखना चाहिए, क्योंकि ये रेड कलर है, इस पर फेविकोल दिखेगा। यदि वाइट होता तो कुछ नहीं चलता। और ये वही माला मैं आपको अभी दिखाऊंगी, तो ये बहुत काम की है, आप भी लेकर आइएगा, हर जगह काम आ जाती है ये। यदि अपने पास कुछ नहीं हो तो उससे फटाफट डेकोरेट कर सकते हैं और उसकी कीमत भी बहुत कम है। तो इस तरह से मैंने हाथ से सब सेट कर दिए हैं और देखिए कितना प्यारा लग रहा है ये। और ये कुछ पुराने रखे हुए थे मेरे पास, जैसे कुछ बंधना वगैरह टूट गए थे तो वो मैंने संभाल के रखे थे। तो यहाँ पर एक एक ये लगा दिए हैं और बीच में वही माला का एक एक काट के और ये लगा दिया है। लग रहा है ना फ्रेंड, देखिए पुरानी पड़ी हुई चीज़ों से और बेकार चीज़ों से कितना अच्छा लुक आ गया। अब अपने को कोई भी चीज़ यदि इसके बराबर काटनी है तो एक नाड़ा लेके उसका नाप ले लेंगे ताकि फिक्स आए। और फ्रेंड्स यहाँ पर माला को फेविकोल लगाकर और मैंने इसे कितना अच्छा शेप दिया है देखिए। जो ये खाली जगह बच रही है वहाँ पर भी एक मोती लगा देंगे इसी का काट के, तो इसका लुक और अच्छा हो जाएगा। और मेरे पास ये इस वाले शेप के कांच थे, ये अलग-अलग शेप में मिलते हैं, आप कोई से भी ला सकते हैं और किसी भी चीज़ से डेकोरेट कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। मेरे पास जो भी सामान था मैंने उससे डेकोरेट किया है। और मेन तो मुझे वो चूड़े के जो नग थे वो काम में लेने थे, क्योंकि फ्रेंड्स इतने महंगे आते हैं और वैसे ही अपन या तो विसर्जित करने में डालते हैं या फेंक देते हैं। तो अगली बार से आप भी इन्हें फेंकिए नहीं, उनके नग निकालिए। और देखिए इस तरह से मैं ये कांच लगा रही हूँ, तो इतनी सफाई से लगाइए कि ऐसा लगे रेडीमेड है। बस इसको थोड़ा सा लगाना है, यदि ज़्यादा लगाएंगे फेविकोल तो ये कांच का है, भारी है, खिसक जाए। मैंने जो सेंटर है वहाँ पर इस तरह से लगा दिया है और वही माला ये देखिए थोड़ा सा नीचे लुक दिया है तो कितना प्यारा लग रहा है ये।
ये आपकी अपनी क्रिएटिविटी है। और देखिए जो माला की मैं बात कर रही थी वो यही है। ये सिर्फ साठ रुपए की आई थी और बहुत सारी है ये। और फ्रेंड्स जब हम इसमें फेविकोल लगाते हैं तो ये उठ जाती है, तो एक उंगली से इस पे ऐसे रखिए और फिर फेविकोल लगा दिए। तो देखिए इसे भी मैंने डोरी से नाप के बनाया तो ये कितने अच्छे से आ गया है, बल्कि ऐसा लग रहा है पहनने में भी अच्छा लगेगा ये तो। तो आप इसको इस तरह से भी यूज कर सकते हैं। और मैंने तो यहाँ पर इसके मटकी स्टैंड के लिए बनाया है ये। देखिए इस पर रखा हुआ कितना अच्छा लग रहा है मटका। अब अपन इसको किस तरह से सजाएंगे, तो ये पहला है कि आप कहीं भी रख दीजिए स्टूल पे, इसके अंदर फ्लावर डाल दीजिए, अच्छा लुक है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स ये थालपोस था, तो सेफ रखने के लिए मैंने इसको, ये पत्तल है गोल्डन कलर वाली, इस पर लगा दिया है ताकि ये हमेशा सेफ रहे, क्योंकि ये मेरी मम्मी के हाथ का बनाया हुआ है, बहुत पुराना। तो यहाँ इस तरह से रख के, और देखिए ये भी कितना अच्छा लग रहा है ये वाला लुक। अपने को बस अच्छा दिखाना है, अपने को दिवाली पर डेकोरेशन करना है, कोई भी त्योहार पर डेकोरेशन करना हो, अपनी क्रिएटिविटी लगाइए, अपना दिमाग लगाइए और फिर देखिए आपके जो घर में चीज़ें हैं उससे आप कितना अच्छा कुछ भी डेकोरेटिव आइटम बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको मैं यहाँ अलग-अलग तरीके से बताऊंगी कि मैंने इस मटकी को किस-किस तरीके से सजाया है। अब यहाँ पर सफ़ेद वाले फ्लावर लगा दिए हैं, ये भी बहुत अच्छे लग रहे हैं, बस थोड़ा सा बड़ा है ये इस मटकी के हिसाब से। अब जो आर्टिफिशियल माला होती है उसे मैंने इस तरह से लगाया है। देखिए ये भी कितना प्यारा लुक लग रहा है, मटके से निकलती हुई माला और नीचे लटक रही है। ये कोने में बहुत ही प्यारा लग रहा है। आप किसी भी तरीके से माला को एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए इसके नीचे एक दीपक लगा दिया है तो और भी प्यारा लुक आ गया है। और दिवाली के दिन आपका ये कोना बहुत प्यारा लगेगा। अब फ्रेंड्स हम मटकी को नीचे रख के डेकोरेशन करेंगे, तो सिंपल सा लुक बट बहुत प्यारा। फ्रेंड्स आने वाला है क्रिसमस, तो सजा दीजिए पीछे क्रिसमस ट्री और देखिए थोड़ा सा डिफरेंट लुक बट ये भी मस्त। आर्टिफिशियल माला ये हर त्योहार पे बहुत काम आती है सजाने के। आप कैसे भी सजाइए, जन्माष्टमी हो, दिवाली हो, कुछ भी त्योहार हो, राखी हो, अपने घर को सजा लीजिए। देखिए दीपक रख दिए हैं, लेकिन दीपक थोड़े बड़े होने चाहिए ताकि उसकी लो इन माला तक नहीं जा सके। और देखिए ये मैंने करवा चौथ पे करवा चौथ माता के लिए सजाया था ये दीपक, तो सजे हुए दीपक तो और अच्छे लगते हैं फ्रेंड्स ऐसे डेकोरेटिव आइटम में। बस सजा लीजिए दीपक और रख दीजिए इनके अंदर और देखिए इनका प्यारा लुक।
फ्रेंड्स, सही मानना ये वाला कोना इतना प्यारा लग रहा था कि मुझे ऐसा लग रहा था जैसे आज ही दिवाली हो, और लाइट बंद करने पर इसका लुक। तो फ्रेंड्स, हमें घर में रखी हुई सामान से अपन डेकोरेटिव आइटम बनाएंगे इस दिवाली और अपने घर को सजाएंगे। बने रहिएगा मेरे वीडियो में, क्योंकि मैं आन-, लेके आने वाली हूँ और कई सारी डेकोरेटिव आइटम की वीडियो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सिर्फ दीपक को अपन इस मटकी के ऊपर रखेंगे। तो अंदर मैंने कागज़ रख दिए हैं ताकि उसका बेस बन सके और उसके ऊपर मैंने ये दीपक रख दिया है। देखिए ये लुक भी कितना प्यारा लग रहा है। आप इसे एक कोने में भी रखें, अपन तुलसी जी के सामने रखें इस तरह से, ये भी कितना अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye.